लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें तर्ट वितुल्बरें भर्गोदे वाश्टी में दियो यूना प्रचोना आइकुन को प्रचोना इमाचल की पहाड़ियों में गूमने वाले इस बुड़े पैदाईशी फ़कीर का नाम है मन्धारी अपने पुराने दो अजीम दोस्तों के खोजाने का गम दिल में दबाए भटकता फिरता है ये चित्रका मन्धारी जिसने सनातनपुर और उसके बड़े बड़े सौदागरों के इतिहास को अपनी आँखों से देखा है तिमली का भूटा बेरी का पेड़ तिमली खटी मीधे बे तिमली का भूटा बेरी का पे तिमली खटी मीधे बे इस जंगल में हम दोशे चल घर जलते हो गई थे चल घर जलते हो गई थे एक किसान का बेटा था और एक राजा का लेकिन बचपन तो इश्वर का रूप होता है वो क्या समझे राजा और रंक के भेदभाव को एक बार बीरू की गाड़ी को धक्का देते राजू के पाओं की अट्डी तूट गई तो वैट जी ने राजू को पंदरा दिन स्कूल जाने से मना किया बीरू ने भी भागवान के सामने प्रण लिया कि जब तक राजू की टांग ठीख नहीं होगी वो भी एक टांग पर चलेगा ऐसी थी दोस्ती राजू बीरू की गाओं के कुंडे बली राम ने जब राजू की बहन पर नज़र डाली तो बीरू से रहा नहीं गया बीरू बली राम तेरी ये मजाल के तुने हमारे दोस्त पर हाथ उठाया बली राम तेरी तो हम करदन तोड़ देंगे राजू छोड़ दे से नहीं पर नज़र डाली इसका तो हम खून कर देंगे तुझे मेरी कसम है राजू तुझे बीरू की कसम है बगा दिया ना उसे दे दी अपनी कसम हाँ मैंने कसम दी लेकिन तुझे उसका खून नहीं करेगा राजू ना बीरू यार ये दुनिया दोले है क्यूँ यार ये दुनिया दोले है क्यूँ हर एक चीज़ का मौले है क्यूँ ये सब है रा तेरी ये सब है रा तेरी प्यार में कोई हेर ना पिरू इमली का भूटा बेरी का बेर इमली खटी मीठे बेर इस जंगल में हम दो शेर चलगा चलगी हो गई दे जब है प्यार करने लगी थी जब ये राज राजेश्वर की पत्नी ने समझ लिया तो राजेश्वर दूसरे दिनी बीरू की बड़ी बेहन से बीरू और पाली कांथा की शादी की बात पक्की करने गया आज मैं बहुत खुश हो भीया अरे पगली तुझसे जादा खुशी तो हमें है आज के बाद ये दोस्ती रिष्टे में जो बदलेगी बैणा मेरी सुना तुमने जीजा जी क्या कर रहे हैं क्या कर रहे हैं पाली कांथा की शादी पर उस बीर सिंग को बारा सो एकड की बाड़ी और अपना ठाकुरगर दे रहे हैं चुनिया बाबू अगर साई धर्ती पर हमारा राज होता तो वो भी अंबीर खुझे डालते बीरू का पता किया वो कहा है जी हां मुझसे कहकर गए हैं रामदर शास्त्री की बेटी की शादी पर दुर्गापूर गए हैं शादी पर हाँ शादी पर नहीं सेर्जी नहीं ब्राद मत वापस ले जाओ मैं देज की पाई पाई चुका दूँगा लेकिन मैं आज मद्बूर हूँ पाराद वापस चाहेगी चलो बड़े नहीं मालिक नहीं एक पार मंदब से दूला चला गया तुभी कौन कर रहे हैं इससे ब्याद और रामधर जी को है जरूरता ऐसे कमीन लोगों की मिनत समाजत करने की हमारी लड़की हमारे गाओं का मान होगे हैं मान इत्ता मान रखे हैं तो कर लेना शादी इस तरद्री से और नहीं पीरू ये क्या किया तूने कुछ नहीं कुछ भी नहीं अरे इस तब पढ़ने दो खमारी लक्षबे की जिंदगी वरबात कर दी और कुछ नहीं होना मैं जो कह रही हूं तो फिर कौन गरेगा इससे ब्याद अरे इससे का पूछे है जिसे खुद तरहेज में पारा साई कर्दमिन मिली है अरे कर्मारी आए कि अरे बेट ये फिर नहीं कर्वड़ आए कर्वे भीतर नहीं कर्वे दो आए कर्वे अरपने थाकुर जी, इसने देहर खा लिया थाकुर जी अब अपनी बेहन के लिए सुहाग का जोड़ा नहीं, का पन मंगवाई थाकुर जी, का पन आपके दोस्तें खूब दोस्तें निमादें राजू मुझसे पूछ तो सही यातू, कि यह क्या हुआ हम तुमसे क्या पूछें, यह पूछें कि तुम यह आने से पहले मर क्यों नहीं गए यह पूछें कि तुमने बर्सों की दोस्ती को देखते देखते सिंदा क्यों गार दिया क्या यह पूछें कि तुम हमारी पहन की लाज को अपनी बीवी के दुपटे से ढखने आयो राजू, मर गया राजू, खत्म हो गया भीरू यह तगाबाज दोस्त, क्यों और आग लगाए हैं यहाँ ले जा इस मनुस्ता कर दोस्त, तुम बीने कुपटे चरी यह बादा ले जा इस तरामी के हिया सर् बेसे हिंग, तुम यहां से चले जाओ इससे पहले गयवारे हाथ खुम से रंगे जाएं तुम चले जाओगी हां से तरह ठीक ही क्या यहार यह राजू मर गयार भीरू खतम हो गया तु ऐसे समझ ले चल लक्ष्णी, देख लियासा राजेश्वर सनातनपुर छोड़कर विदेश चला गया दोस्ती का सुरज हमेशा के लिए डूब गया अच्छी साल गुजर गए उधर राजिश्वर विदेश में अपना कारोबार बढ़ा रहा था और इधर उसके दो बेठे अपना पाली नगर बना लेने की कसम खा जुके थे ये गजंदर और देवन का वादा है मामा कि सनातनपुर की हर खेत पर तुमारे कारखानों का राज होगा उनका हर किसान हमारा गुलाम होगा भीरू यानि बीर सिंग आज गाउं का मुख्या बन चुका था उसके भी दो जवान बेटे थे जो फलों और सबजियों के सौदागर बन चुके थे अगर गाउं के रहें तो थे खुका लगाने का इस अच्छा तरीका हो ही ने सकता आपकी नहीं नहीं बाते और नहीं नहीं तरीके कभी सुना है कोई बाप अपने बेटे को सीटी बजाना सिखा रहा हो बाप नमारी सीटरी बेटा सीरंदार वाभी बाप तो बाप अब बेटा भी सीटी बजाना सीख रहा है वाभी वाभी क्या देखा वहां तेरा भाई क्या कर रहा है गगन क्या कर रहा हो बंदूक में गोलिया भर रहा है खबर बिल्कुल सच्ची ए गगन वैया जुनिया की साजिस सिर्फ हमारे किसानों कोई खतम करने की नहीं बल्कि राजेश्वार और दादाबीर को भी खतम कर देने की है अब देवना बड़ी राम यारी दोन्यों की सम्मादी वहीं बड़ेगी एब समझेया तू राजनीती बड़ी राम ने ठीक कहा चुनिया बाबू लेकिन कुद्धे भी तो अपने मालिक से वफादार होते हैं को तुमस्मश्ध THE हो तमारी राजनीती कमयाब होगी नहीं एक दिन तुम संनातानपूर के राजा बनोगे नहीं अदाबीर और राजश्वार सिंघ काबर बनाओगे कभी नहीं तुम उनकी महबत की टहनिया काट सकते हो उनकी जड़े नहीं यह कभी नहीं होगा और तुम जैसे राक्षास का परदार राजश्वर वाबू के सामने मैं फाश करूँगा मैं इंतजार करो चुनिया अपने विनाश का अपनी बर्बादी का करम करें करें महा काया सोड़ कोडी समाव निरले कम कुरुमे देव सार्वकाय स्थुस्वाता स्थुसवाता प्रुमेड़ कर दिया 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 क झाल झाल अजै यह नहीं नहीं, मैं विद्वा बन गई, लेकिन अब बिनमची की मान नहीं बन सकती, मेरे मान से को मत भेज़ा अरी बावली उसका यहां रहना ठीक नहीं अमरे वासुकु सनातनपुर में जान का खत्रा है आचारे जी इसलिए बाबा की ये इच्छा है कि इसे आप अपने शरण में बढ़ा करें और शर्ष्ट विद्या दें लेकिन आचारे जी इस इंसा का कोई अंतो होगा मंधारी अगर प्रेम का अंत हिंसा करती है तो हिंसा का विनाज भी सिर्फ प्रेम ही कर सकता है बाकी तो काल चक्रा है, जो होगा जो होगा जी कलेक्टर साथ, हम पालिनगर लोट रहे हैं विशाहिल की मौत के बारे में महाजराद आप से मिलेंगे जरूर, आप मेरे घर आईया, यही कोई नो बज़े कांप मत्र काम हो गया है जारे लो भी लोना हो, काम हो ही, आप मेरे सोनाना कांप मेर già की जाम हिर्ण भीओे कर खालू पर गया कर मत्र कर थाण आपके जिगरी दोस्त बीर सिंग ने किया हम कुछ करी नी सके और आपको 14 साल की कैद हो गई 14 साल तो क्या ठाकुर राजेश्वर सिंग 114 साल की कैद के बाद दिल लोटेगा और फिर बीर सिंग को अपनी आखों के सामने मिठते हुए देखेगा आपा दो हुएा हुएा आव इशा हुएा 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 и Hah! आप 예私! आप MS! पहाड़ी इलाके पर देरा जमाए पहुची अफसरों ने दिन रात हो रहे इस खून खराबे को रोखने कर जम्मा लिया सनातन पूर और पाली नगर के बीच बहर ही व्यास नदी को इन दो गाओं की सीमा बना दिया गया और दोनों ने अपने अपने संग्रक्षक तैनात कर दिये कई साल और बीच रहे उधर राजेश्वर जेल की सलाखों में चल रहा था और इधर दादा बीव उसने अपने किसानों के हाथों में बंदू के धमा तो दी पर दोस्त की दोस्ती को भूलना सका था नशे में दूबेन पूंटी पती मर्दों के दुनिया में सब्रे अवर्तों का कोई स्थान ना था ठाकूर हवेली से ये मधूर स्वर्थ समझते देर न लगी ये गज्जा की बेटी राजेश्वर की पोती राधा है जो दिल्ली कॉलेज से पढ़कर यहां पहली बार छुटियां काटने आई है में बार बार राधा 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 गज्या बाबु की बेटी हो ना जी हां और आप आप यहां की मंधरी काका है ना राधा तुम फिर अपने कमरे से भार आई जाओ अपने कमरे में और खबरदार जो अपने कमरे से कदम भार रखा तो कम आजया मॉन्ती उदास हो तुम और हम मिलकर डांस करेंगे कम आउन नो थैंक्स सुईट सुइथार्ट डैड़ी आई लाव हर आई लाव हर तेरी शादी भी करवा देंगे बिटा पहले मेरी शादी तो हो जाए पापा आपकी शादी किया है तेरी तीसरी माहर क्या थर्ड ममी मेरा कम्मी और मेरा रांमी मेह करतर को भो 1 उ10 में यह थार बैन एिसका दहें अयाचा क्रों ँाध्व मेरि न उड अप्य ब्राथा अरे क्या हुआ मेरी पैरी बैना को मैं दिली वापस जाओंगी, मुझे नहीं रहे नहीं यहां पर अरे, क्यों? जिसे देखो, वो डाते ही रहता है गैरी कितने बदल गए मां के माने के बाद बड़े बापा होते न? तब सबको पता चलता है अरे, पगली, मैं भी तो हर साल यहां आता रहता हूँ छुट्टियों में यहां किसी को किसी से प्यार नहीं महल है, दौलत है, बस दम घुटता है यहां पर अरे, मैं सुबह सुबह घुरसवारी करने जाता हूँ तू भी चलना मेरे साथ घुमने अरे, अमला, अपने घर से किसन जी की मुटी लाई है ना हाँ, लाई हूँ भावी लेकिन क्या बात है इस साल जनमाश्टमी की तैयारियां बड़ी जोरो-शोरो से हो रही है क्यों नहों 14 साल के बाद इनका लाडला भतिजा वासुदेव जो आ रहा है हाँ हमारे सनातनपूर का रजकुमार आ रहा है ओ गगन कभाल है या तुम लोग अभी तक यही लगे पड़े हो भई तैयारी करो अदर लाड़ी परवत जाना है वासुदेव कर लेकर आना है ओ बड़ी जनमाश्टमी की तैयारी करनी है सारे काम धरे पड़ें अभी तक थारी लाडली बहु आरती कमरे में बैठी है आचा ये किचिट्टी लिये हुए हाँ वासुदेव की थारी फेपार रही है 200 लो वार तो पड़ चुकी आचा खेंगी क्यों ने पड़ेगी अरे उसनियों बैठाइथा है एक जुडएटा गुली वोस्त इन मिहां फांट अले को लिद ट्राइग ने विचल ट्राव मेरा रहा हएखेगien कर दोपी जनरस रास भिलासी कौरव कालिंग कंस भिनासी हिम करपान प्रिसान प्रकासी सर्व भूत रिया की बोलो जय पनया की कर दो जाट कालिंगा त्रकासी बोलो जाट रिया की। मेरी अखिया तरस गई अब तो आजा मेरी अखिया तरस गई अब तो आजा जब नाके पट पर जब नट खट बंसी वालेगी बंसी बाजेगी राथा नाचेगी बंसी बाजेगी राथा नाचेगी बंसी बाजेगी राथा नाचेगी बंसी बाजेगी राथा नाचेगी बंसी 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 बाजेगी राथा नाचेगी को अपल रहा जाओं लाएं, तो आओना में रहा जा तो अधिए। आजा, आजा, आजा आजा, आजा, आजा नक्षक बन्सी वाले बस्ल के जाजा मेधी अख्यात रिस गया उता आजा आजा, आजा, आजी जा आजा, आजा, आजी जा आजा, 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 आजी जा सापकी बैटी नेदीमे चलेगे थर क्या गहा? वो देखो फ्कर फिर एड़े अज़े एड़े, वेड़े, परॉएे! वासु कहा है, मानून नहीं वो सब लोग वासु को ही डुनने गए दादावीर चाहिए आप कपाली नगर आगया घर जाइए सुनिये, दुश्पनों की नगरी में आना ठीक नहीं मेम साब क्यों? अब समझ गई ना क्यों? फिर आईएगा यहाँ जी हाँ जी नहीं सुनिये फिर आईएगा तो सिर्फ इस सीमा तक आईएगा वैसे वासु देव नाम है मेरा दुश्मनों का लड़का हूँ बड़को बड़को सिर्फोर視ब अशोरे वासु पासू बड़को बड़को बसू बसू मा मा इतने शोर में तुनी वीरी आवास सुनली बेटा मा की आवास तो पातार में रहकर भी सुनाई देती है मा और फिर इतने बरस मैं आपकी आवास और बाबा की सीटी ही तो सुन रहा था जुक जुक जीओ मेरे बच्चे मैं छुपके आई हूं तुझसे मिलने क्यों वासो अभी मुना किया था तुए कहा गयता तुए तो घर पर नहीं सुरक्षा दल में जाकर रहेगा चल अज के बाद तुम इन्हीं लोगों के बीच पे रहोगे समझे अज दुए यह नहीं यह यह सब क्या है जादू यह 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 जब तक के दुष्मां कुठीने नटेकते आपकी आग्या होगी और वासु का सर कटेगा दादू दुष्मां का सर कटेगा तेरा क्यूं कटेगा बेटी दुष्मां का सर कटेगा वो लोग हमारे दुष्मन है खबरदार जो इस नदी के तरव एक भी कदम बढ़ातो तुम दोनों की तांगे तोड़ दूना समझे वो क्यों था जो तुमें गेट तो छोड़ने आया मालम नहीं पापा आज हम वासु को दुष्मनों का वो गड़ दिखाएंगे जिसे हमें एक दिन नष्ट करना है थाकुरगड हाँ वो ठाकुरगड जहां सादे होते हैं हमारे जिंदग्यों के विदेशों के साथ लेकिन हम बहुत जाएंगे कैसे फोजीयों के फेस में कर दो वासू काहरे है... सुनो यहां अंधेरा क्यों है गाउं के बिजली चले गई है बेटी समल के जाना कमे में गाउं में दोश्मन गुसाय है दिवाने तेरे नाम के धड़े है दिल ठाम के दिवाने तेरे नाम के, धड़े है दिल छाम के के हम तेरे प्यार में, के हम तेरे प्यार में रहे ना किसी काम के, धड़े है दिल छाम के जिवाने तेरे नाम के, तड़े हैं दिल खाम के जादा, समरे में कोई आया तो नहीं? नहीं, कोई नहीं आया यहाँ तो जाओ ढूंडो मगर बड़ी दूरिया बड़ी मजबूरिया मिटा दे लग के गले मिटा दे लग के गले गिले ये सुबा शाम पे धड़े है दिल खाम के धिवाने तेरे नाम पे धड़े है दिल खाम के सुनिये फेरा येगा तो सिर्फ इस सी मतका येगा क्यों लाधा नाम है मेरा दुश्मनों की लड़की हूँ सुनिये अरे बाबा आज तो वासुने कमाल करें क्या दुश्मनों के किले में अकेला खुसा उनसे लड़ा उन्हें मारा खुद गोली खाई गोली खुद निकाली और वापस आ गया अरे आखिर पोता किसका है बुश्मन दोस्त गुद लग गुद लग क्याते हैं जी हाँ, यानि की कोई शुब शुब बात होने वाली है आपके साथ अच्छा जी बुर्लाक, आपके सिपाही कौन था वो, हूँ अज़ी, हूँ आर यू मी, मैं तुमारी हिफाज़द प्रोटेक्शन अपने हिफाज़द मैं खुद कर सकती हूँ, मिस्टर, स्टेई हूँ जी हाँ, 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 मैजेस्टी, राधा सिंग, ठाकुर वा, जी वा, चार फुटकी लड़की, और चार मी लंबा नाम जी हाँ, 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 क्लास इंग्लिश में नाम, इसी तरह से लिखा जाता है हमारी अंग्रेजी जरह आप से बढ़कर है यानि? अच्छा बताईए, इसका मतलब क्या है? टी? जी हाँ, सिर्फ टी टी, टी for ticket मैंने कहा, सिर्फ टी सिर्फ टी, मतलब? टी का मतलब, चाए चाए? जी हाँ, चाए, टी, चाए चाए अच्छा आप बताईए, इसका मतलब क्या है? सी, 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 कैट जी नहीं, सी का मतलब, देखो देखना सी हाँ, एक लास इंगलिश है, जी शाट कट, शाट ओ अच्छा ये बताओ ये तीन अक्षर मिल जाए, तो क्या बनता है? I, L, U इलू इलू का मतलब? इलू का कोई मतलब नहीं होता होता है, है नहीं होता है है, है, है सोचो इलू का मतलब क्या? लेकिन एक ख्यूत तो देदो न, इधर उधर का कुछ हिंटो देदो हाँ जब बाग में कोई फूल खिला, तो भगरी ने कहा, इलू इलू परबत पे छाई काली घटा, तो बोली हवा, इलू, इलू इलू, इलू हाँ, जल्दी बताओ नहीं इसका मतलब, मेरी किसी से शाथ लगी है इलू, इलू अरे पगली, इलू का मतलब आई एल यू मतलब? इलू, इलू, आई एलू हाँ, इलू, इलू हाँ, इलू किलु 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 क्या है जब वाग मुल कोई पूल दिला तो खावरे ने कहा पिलू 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 परबत पेचाई पाली गठा तो बोली हवा पिलू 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 जब कोई अरचा लगता है बड़ा प्यारा प्यारा लगता है तो धी करता है पिलू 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 का मतलब आई हल यू पिलू का मतलब आई लव यू कि अच्क बड़त aan मतल पिलू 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 कि पिलू dice पिलू पिलू क्या है पिलू पिलू चुप बाग में कोई पूर थिना तो भवरे में कहा पिलू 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 परपत के चाल आल खता तो बोली हवा पिलू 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 का मतलब I tell you, I tell you I love you, I love you Il juguilud, il juguilud, il juguilud, il juguilud, il juguilud ये Il style motto, il juguilud जब मिठे बोले कोई बोले मिसरी की मिठी गलियों से जब मस्त वारों का मौसं गुजरे गाओं की गलियों से जब मिठी से आए खुश्बू वो धिल करता है बिलु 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 का मतलब I love you, I love you, I love you, that I love you पिलु बिलु, पिलु के महीने में शाये सारे पागल हो जाते हैं जब मौर पपी हाँ हो यह सब माहों में शौर मचाते हैं आवादी आती है है सुदिल करता है हा case miss हाँ यह सरे आता है हाँ यह सबस्त्रों में रखंच हो यह सब द मया दो health किलु पिलु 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 कहते हैं लोग महाबत में ये दिल दिल से जुड़ जाता ये तो ऐसा पंची है जो पिंजडा लेकर उड़ जाता है जब प्यार का चलता है जदू घिल करता है घिलु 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 इलू, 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 इलू कम अदलग, I tell you, I love you, I love you, I love you हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है इलु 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 यारो इस जूटी दुनिया में जब कोई सची बात कहे जब बोर भए पंची जागे और शिव मंदिर में शंक बजे जब मस्जित में हो अल्ला हो तो दिल करना है धिलु इलु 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 कर दो फफस्ट हो कि हम अईट कर दो एज हो और समय एजब फफस्elyn वे जबänder कर दो जो कि अ उब गबना जूस हो कि एज कर दो कि नचरा कि उब एका घूब खाइ बार्यो गिजड़ फजाद म कि अजब खाइब चर्बाद्ब पर पाइब चाहा हो। कि विर्बुम् आफिल्टुम् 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 रादा बड़े पापा आ गए है 14 साल जिल में रहने के बाद आज पालि नगर के ठाकूर राजेश्वर संग अपनी हमयली वापस चले आए राजेश्वर शीँंग बड़ी पापा बड़ी पापा बड़ी पापा पापा बड़ी पापा बेटे हम कब से तुम्हां इंपजार कर रहे हैं तुम कहां गई थी मुझे पता ही नहीं थे कि आप आजाने वाले बेटे हम कब आते हैं और कब जाते हैं ये तो तक्दीर बनाने वाले कुई मालूम नहीं मंधारी आसमान में बिजली कड़के और धर्टी पर चमक न हो ये तो हो ही नहीं सकता राजेश्वर गाउं का बच्चा बच्चा जान गया है कि ठाकूर राजेश्वर सिंग आ चुका है आओ मंधारी, आओ हर बरस से के एक दिन गिन गिन कर इंतिजार कर रहा था तुम्हारा मंधारी काश के तुमने हमें आवाज दी होती तो हम मौत की नीम से उटकर चले आते दुनिया जानती है कि जब राजेश्वर दोस्ती निवाता है तो अफसाने लिखे जाते हैं और जब दुश्मने करता है तो तारीख बन जाती है देखो एक छोटी सी भेट लाया हूँ तुम्हारे लिए जो शायद तुम्हे कुछ याद दिला सके इमली का बूटा बेरी का बेड बस अफसाने मारे हाद में राजेश्वर या तो इस तस्वीर को उठा कर चूम लो या हम अपना फैसला एक शर्ट पर सुनाएंगे मंधारी अगर तुम हामारा फैसला बी सिंह तक सही सही पहुंचा दोगे तो तुम्हारी शर्ट मेरा बादा पीर सिंह और हमारे बीच एक ही सौला हो सकता है मौटका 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 इस ड्या इसो अर्ट मेरा बीच भादा जो प्रट बादा प्रट तुम्हार थिर्ट कौन से कुच्चिय कैटे तो मुदारों कौन तेरे मश्वरत दिया रा उदर जान का तेरे को आजान की आखरी उमीद लेकर गया था मंदारियों के पास इन सोचके कि चौदा साल में उख का माता थोड़ा तो ठंडा हुआ होगा चौदा साल चौदा साल मुले अरे एक सोच्चाज साल भी अगर मुझा जाना तो का माता थंडा होड़ा नहीं कोई जानवर का जानल रहेगा वो माल के बीच में लगड़ेगी चौक्टे में बनी तस्वीर के उपर ता लुआर चलाया वो अरे तेरे के करना था ओ रजेसर अगर तेरे इत्ती गर्मी है ना तो घार के बाहर निकल मिजान में आ सामने ख़ड़ा मिलेगा तेरे दादा बीर फिर तेरे जिग्रा होए तो तू चला तलवार अगर एक उंगली उठादे नामंधारी एक उंगली उठादे दादा-बीर तो सनातनपुर का एक-एक जर्णा भारूद बन के गिरेगा पाली नगर के उपर अरे इच से इच बच्चाएजी सबाज होगे रह जाएगा दादा-बीर चोड दादा बीर दादादी, ना कटादी मेरी तन्ले वहां जाके, अब दिखला न तू, जमीन पे पैर तो ठिकना ही नहीं उसका, हो तो बस आसमान पे खुमता भी रेगा, अकाश के अंदर सर, एंचिन में कुछ खराबी है तो पाली नगर वापस लेलो, नहीं सर, यहीं सनातनपुर में उतरना पड़ेगा, वो क्यों, पाली नगर तक जाने में एक्सिडेंट हो सकता है सर, ठीक है यहीं उतरो, लेकिन यहां भी दुश्मन है सर, तो भाई, एक्सिडेंट में मनने से तो अच्छा है, दुश्मन का सा तुम यहीं उत्रो ओके सर बहिया कर बहुआ है कर दो कर दो हम तुम्हें देखकर हैरान नहीं हुए भी से अतन्य देखकर कोई खास परिशा नहीं हमको भी ना हुए वह प्राना रव वह ढंग वह विजाज वह घमंड वो तो था और है और हमेशा रहेगा वो रहे ना रहे पर एक फर्क तो आगया जुरूर जैस्वर वो जो तो आसमानों पर उड़ता पिरेता ना आज तेरे पर जमीन पर लग गए राजेश्वर जमीन पर रहकर भी आसमान म समय गया है हाथ दिखा अपनी उड़ान अब जे खड़ा तू और जे खड़ा मैं और जे रहा बीच में पिस्टॉल उठाए पिस्टॉल और चला गोली मुझ पर निकाल ले तो अपने दिल के अर्मान मैं तेरे सामने खड़ा हूं हुआ है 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 हम खाराद नहीं लेते भी सिंग हम तुम्हें मारेंगे और जरूर मारेंगे लेकिन वो बंदूग भी हमारी होगी गोली भी हमारी होगी और वक्त भी हमारा होगा बंदूग तेरी गोली भी तेरी दिन तारीख भी तेरा सुबह बोले सुबह शाम का है शाम हवाज दे तू बीर सिंग तेरे को सामने खड़ा मिलेगा तुम्हे तो वक्त लाएगा बीर सिंग आज वक्त तुम्हारा है सैना तुम्हारी है आज तो हमें सिर्फ ये देखना है कि ठाकुर राजेश्वर के सीने पर पहली गूली कौन चलाता है आज देखना तुम्हार एक ठाकुर गाला से कुछा अजिर्फ विफट वस के चलाता है मैं आज़े टौन आज़ेश्वर को सब्सक्राइब तो हमारे मैं आज़ेश्य से आज़ेँ निए ये मैं आज़ेश्वर मिसम्हारता है कि रेजिश्वर जहां पर तु खड़ा है न रेजिश्वर इस धर्ती पर अनाज बोया जाता है पसले काटी जाती है नहत्य आदमियों का खून भागे इस धर्ती को नापाख हमने नहीं उन देना अच्छा हुआ करणनल सहाब आप आ गए बीर सिंग से कहिए कि शेर को सांप और बिच्चु काटा नहीं करते दूर ही दूर से रिंगते हुए निकल जाते हैं और फिर सौदा जिन्दगी बचाने का नहीं जिन्दगी तबाह करने का हुआ था और ये तबाही हो कर ही रहेगी कुनाल हाँ वक्त बीता जा रहा है तुम्हें अपने घर वालों से बात कर लेनी चाहिए देखो हमला दादा जी ने घर के चारो तरफ पहरे और बढ़ा दिये हैं तो थोड़ा वक्त और दो पहीं ऐसा नहों कि मैं मर्श्ट वासू पापा ने मेरा हविली से बहार अना जाना बंद कर दिया है अब मैं शैतम से नहीं मिल पाऊंगी बारूत फटकर धरती को चीर सकती है रादा लेकिन तलाब में खिलने वाला फूल तो खिलता ही है टायलोग अच्छा बोल लेते हैं आप एक्शन भी अच्छा कर लेता हूँ रियली लेकिन अब हम कैसे मिलेंगे वासू इसका तरीका धूल आया हूँ मैं तरीका यह तीन रंके गुबारा है ना अगर तुमने लाल रंका गुबारा उड़ाया तो मैं सब्ड़ूगा ठैरो खत्रा है अच्छा और अगर मैंने यह पीले रंका गुबारा उड़ाया तो पीले रंका गुबारा उड़ाया तो मतलब याद आ रही है इलू और अगर ये हरे रंग का गुबारा उड़ाया तो मतलब आजाओ और फॉरन एक पंची बनकर आजाओंगा तुमारी हवेली में वाख मेरे प्रेम की पंची पच्छास बंदू के तैनाद है हमारी हवेली के आजपास बुला कर तो देखिए बंदू के चलती है या आशिक का जादू चालेंज चालेंज अगर इस सौदे में मैं जीत गया तो फिर क्या दोगी ना बाबा मुझे इसा कोई चालेंज नहीं करना जिसमें तुमारे जान का खत्रा हो मैं राजेश्वर से मिलने उसके घर गया था तो पता चला कि सब लोग राजा महिंदर के साथ समस्तिपूर गयें शिकार खेने हाँ शिकार का शौक तो उसे बच्पन से है मांधारी तुम तो उनके बच्पन के दोस्त हो उनको कोई रोश्णी दिखाओ ना यार करनल साब जो घर बरसों से अंधेरों में बन रहा हो उन्हें बाहर की रोश्णी किस काम की उसका अंधेरा तो उस घर का कोई दीपक ही दूर कर सकता है ऐसा दीपक उस घर में कोई नहीं? जिस दिन होगा न, शिव कसम मंधारी उस दिन एक टांग पर नाचेगा करनल साब, एक टांग पर लेक्या के तुम ने, क्या? गुबारा था, तुम मैंने छोड़ किया, लेकिन वह मेरा गुबारा था, तो वह? जाव कि बारा था, तुम्हें मालूम है न, तुम्हें कमरे से धान निकलने के इजाज़त नहीं है, अंदर जो, गो बारा कर रार, तुम मैंने चीर में अमेता गुबारा था, एक उका मैं ह 와 बारा, तुम तुम्हें, बारा थाया हैं आठा हैं, पडोड़ने के बारा थांएंग Is तू पंची परदेसी तू जोगी है के जादू कर इन में से कोई भी नहीं मैं सपनों का सौधा गर सौधा गर, सौधा पर, दिल ले ले, दिल ले खर सौधा गर, सौधा गर, सौधा गर सौधा गर, सौधा गर, सौधा गरे ले थक यारि ले, जर ले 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 allий तेरे साथ में कैसे प्यार का सोदा कर लो तेरे साथ में कैसे प्यार का सोदा कर लो ऐसा कोई वादा कर मैं जिस पे भरोसा कर लो जो चाहें लिखवाले मुझसे कोड़ी का गजपए सोदा गजपए सोदा कर दिल लेले दिल दी कर दिल लेले दिल दी कर सोदा कर दो सोदा कर दो कर दो कर दो कर दो जिल तो है पर दिल के पर दिल के परमान कहां से लाओ दोली सहरा गंगन सब सामान कहां से लाओ धोली सहरा गंगन सब सामान कहां से लाओ थाड़ा सास इंदूर कहीं से ले आखस जागर सादा सादा गंगन सादा गंगन से लाओ दिल ले ले दिल दी कर दिल ले दिल दी कर सोच समझ ले आद में ना पच्छता ना ये कह कर सादा कर सादा कर दिल ले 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 दिल के को दिल ले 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 दिल दिल आये है दिल ले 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 बड़ी पापा है और ये मेरे दादू है अल्ला के नाम से इश्वर के धाम से ये तो ये तो ये तो होना ही था तुम दोनों की महबबत पर मंधारी के दस जनम कुरवान मेरे बच्चों वाह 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 हम समझे नहीं मंधारी काका यही तो तुम्हे मालूम नहीं बेटा तुम दोनों जिनकी उलाद हो वो आज एक उसरे के सबसे बड़े जानी दुश्मन है और जो एक जमाने में सबसे गहरे दोस्त है जी सुनोगे इनकी कहानी तो सुनो समझ गया ना सारी कहानी ए दुश्मनी जान लेवा है बचड़े और तू सुनातनफुर की लड़की से छुप छुप के मिलने जावे ए बात कही जीजाजी को पता लग गई तो वो कौन सी बात चुनिया बाबू कुछ बात नहीं जीजाजी मैं समझा रहा था मैं इसे बोल रहा था कि सनातनफुर के मजदूर के साथ भी दोस्ती करने का मतलब है बिच्छू से दोस्ती करना बिच्छू से भी हम दोस्ती कर सकते हैं उसका जहर भी पी सकते हैं लेकिन सनातनपुर का पानी भी हम बरदास्त नहीं कर सकते मेरे बेटे यह है कहानी उन दोस्तों की जो आज दुश्मन बन चुके है अगर तुम दोनों की महबबत पवित्र गंगा है तो ये दोनों उस गंगा के दो किनारे हैं जो कभी नहीं मिल सकते हैं कभी नहीं अगर एक किनारे हमारी मुखबत की गंगा को रोपने की कोशिश करेंगे मंधारी काका तो फिर ये गंगा भी बाल बनका इन किनार को तो देगी और फिर एक सेराब आईगा नहीं मंधारी काका मेरी बड़े पापा बहुत अच्छे हैं वो मेरी खुशे के लिए आप में सब गम्मूल आ सकते हैं हम उन दोनों को हिर से दोस्त बना देंगे है ना वाओ मंधारी काका सुन लिया प्रभू, सुना तुमने अब परिक्षा तेरी है दोस्त मेरी नहीं मुझे तो बस ये देखना है कि तु इनकी महबबत को प्रेम की गंगा बनाता है या खून की नदे हमारे बच्चे ने जनम ले लिया है कुनार बाबा बच्चे को लेके दादा बीर के पास गए हैं तुम जल दिया, तुम्हारे इंतिसार में अमला ये नहीं हो सकता ये लोग ये लोग मुझे मार देंगे क्या हुआ बेटा खुला राम राधा है तो कहना कि मैं मैं शहर चला गया तो तीन दिन में लोटूँगा या फिर फोन करूँगा ठीक है ये बच्चा राजेश्वर के पोते कुनाल का है बाबा उसने अमला को प्रेम जाल में फटा कर अपनी वासना का शिकार बनाया यानि हमारी इज़त को मिट्टी में मिलाया इसका जवाब हमें देना होगा बाबा देना होगा सब से पहले आमला बेटी को हमारे पास लिक्या होगा बच्चे को जर्म देते ही वो कुनाल को ढूलने पाली नगर गई है दादा भी कुनाल कुनाल मोन लाल जी जी मुझे कुनाल से मिलना है कुनाल से मिलना है जी बहुत सरूरी काम है उंसे तेरी कहानी मैं समझ गया बचली तू कबरा आ नहीं ममा मैं कुनाल का ममा आचा आचा चल उसके पास आचा एक फट मिलना नमल झाल मैंसे ट्सक मopl चल ची तेरी कुनाल उडे है कुनाल कुनाल कुनाep कुना थाकुर राजेश्वसिंग्षिकार से लोट रहे है कर दो कर दो कर दो कर दो आफ प्रवब्ट करें दो हंग 52 डिर्ट करें सेमेन आफ टिर प्रव प्रवाब है झाल झाल जूट है पापा, सरा सर जूट, यह हमारे खांदान को बदनाम करने की नहीं साजिश है, अरे बदनाम को क्या बदनाम करना कज्जा बबूब, अज सारा गाउ जान गया है कि तुमारे बेटे ने इस बूड़े गरीब की बेटी से छपकर शादी की और उससे यह निशानी दी और फिर राज खुल जाने पर उसके हत्या कर दी, खबादार अगर हत्या का अलजा मेरे मासूम बेटे पर लगा तो, हत्या देखी है, अभी दिखा सकते है, एक लाश नहीं, दक, पचास सो, हजज़ारों, हज़ारों लाशा मिलेगी, पूरे गाउसे, यू गोड़ाइट, इतना गरूर है अपनी ताकत पर, तो चला गोले, अधैक लेकि आज तेरा पूरा खानदान कैसे मिल्टी में मिला दिया जाता है, चला गोले, चला, रजेशन, मेरे लगे टारे ये बेटे जो है, या तो यह अंदे हैं, या फिर भरे हैं, अंदे यू हैं, कि सामने वो आदमी उस बिचारी लड़की की लास लिए ख़ड़ा है, पर इनको वो लास दुखाई ना देती, और वो बच्चा बिलग बुलग के रो रहा, पर इनके कन्ना में कोई आवाज न खड़ती, पीर सेंग, अमारे बेटे अंदे नहीं हैं, और बहरे भी नहीं हैं, अंदे इसलिए नहीं, कि सारे तमाजे के पीछे चुपे, तुम्हारे किसी नाटक को देख सकते हैं, और बहरे इसलिए नहीं कि इस बच्चे के रोने में वो किसी दुश्मन की आवाज सुन रहे हैं तो जजबात की भीक सर उठाकर नहीं सर जुखा के मांगी जाती है वीर सिंग तो जेसर साब ये जजबात हैं एक गरीब मासूम बच्चे के जो आपसे अपने रिष्ट का हक मांगने आया है और हक हक हमेशा सर जुखा के नहीं सर उठाकर मांगा जाता है और आप देखने न एक दिन ये बच्चा आएगा आपके सामने सर उठाकर और ये इसलिए आएगा जिसकी मां के साथ बड़ा तुल्म हुआ हरी बेवफाई हुई इसकी मां के साथ है चलो आज तुम्हीं बेवफाई का मतलब तो समझाया इस गाउं के प्रधान बनने से पहले बेवफाई के प्रधान तुम्हीं तो थे बीर सिंग आज भी अमारी बेहन पाली कांता की आत्मा इन पहाव में भटकती है तुम्हारी बेवफाई के नाम से चीखती हुई इत्यास नहीं बनता रहे जेश्वर और प्राने जख्मों को अगर तुम करेदे होगे तो खून के फवारे फूटिक लेंगे रहे जेश्वर श्वकसम तलवारे मियानों से बाहर निकलाएंगी गरीब और बुफ्रिसों की चाती पर कदम रखने वाले तुम और तुम हरे ये बेटे गरीब बेबस किसानों की जमीनों पर अब्जा करके अपनी जजादें खड़ी करने वाले तुम लोग वो तो भी त्यास की बात करते हो अपनी के लिजाम में तुम को अदालत में 14 साल की सिरा दीना कम दी कम दी हासी के तखते पर चरहत देना था हासी के तखते पर दीजेंग कातल क्या था और कातल कौन था यह हम से ज्यादा तुम जानते हो और यह इतिहास के बात यह ठाकुर राजेशुर से इतिहास बताता नहीं इतिहास लिखता है इतिहास बनाता है और अब सुनो इस ठाकुर का फैसला ना यह बच्चा हमें कभूल है और ना कभी कभूल होगा ठीक है अगर तुम्हारा यही फैसला है राजेश्वर तो फिर तुम हमारा फैसला भी सुनो आज के बाद यह मासूम बच्चा जो है यह सनातनपूर में ही मेरे पास पलके बड़ा होगा मेरे पास लेकिन जिस दिन तक तू तू या तेरी अवलाद इस बच्चे का हक कुबूल ही करेगी उस दिन तक हम तेरे घर में भी कोई शादी ब्यार नहीं होने देगे राजेश्वर माली नगर के किसी घर में कोई संतान परवान नहीं चड़ने देगे हम कसम है मुझे मेरी और मेरे बच्चों की कसम है मुझे सनातनपूर के हर बच्चे बूड़े और जवान की अगर ऐसा कभी हुआ जब कभी हुआ तो वो सनातनपूर का आखरी दिन होगा मैं दोनों गाउवालों को आखरी वोर्निंग देता हूँ लास्ट वोर्निंग के आज के बाद अगर किसी भी तरफ से गोली चली तो मैं आपके हत्यारों के लाइसन्स कैंसल करवाने के लिए सरकार से अपील करूँआ समझ गया ना आप लोग ये क्या हो रहा है दादा बीर रज्जेश्वर भाई आप लोग बड़े आपको कुछ कहना चाहिए पसम तो इन लोगों ने खाई है हमें तो सर्फ जवाब देना है जवाब इन्हें समझाईये करनल साब इन्हें जिन्होंने कसम खाई हमारे बच्चों को खतम करने की और ऐसी कसम राक्षस ही खा सकते हैं अरे राक्षस तो ये पूरा परिवार है करनल साहब जिनके पापो की निशानी आज भी हमारे मातों पर मड़ी हुई है स्टाप इट यार स्टाप इट मैंने आपको या शान्ती के लिए सुना के लिए बुलाया है तो फिर बुलाईये उस बच्चे के बाप को करनल साहब इनके साब जादे को और पूछिए उससे की सच क्या है यहां बुलाओं किसलिए इन खूखार लोगों के सामने अपने ब हुआ है यह क्या केरियो रागा इस अचे कुनार में था कि मिना तेरे शक्ति आए रादा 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 वही करो राधा बेटी राधा तुम जाओ मैं समान लूगा अरे कहा ना मैं तुम्हारी कोई मदब नहीं कर सकता जा तुम जा यहां से लेकिन आप मौबबत के मसीहा हैं यही सोच कर तो आएं आपके पास जा करूँ तुम यह सला दूँ कि तुम दोनों भाग जाओ और शादी कर लो ताकि यह दोनों भड़के तुम दोनों का खून कर दे यह सला दूँ कि तुम दोनों आत्मत्या कर लो ताकि दोनों गाओं में गोलिया चले खून हो और सैंक्रों बेगुना मारे जाएं यह सला दूँ क्या तो हम क्या दरे मदारिका का बस एक ही सला है मेरी मुख चुके हैं मंदारी काका तो कहां जाओगे भगवान के घर चलो रादा ताकत के सामने मौपत के पेगंबर अपनी हार मान सकते हैं मौपत करने वाले नहीं तो भगवान के पास जाओगे आत्म हत्या करोगे कायर एक रास्ता है मेरे पास लेकिन खतरनाक है चल सकोगे बड़े पापा हां मैं कुनाल बोल रहा हूँ कुनाल बेटे राधा कैसी है राधा बड़े पापा वो अपने कॉलिज स्काउट कैम्प में सिमला गई है दो महिने में लोटेगी अच्छा बेटे अपना ख्याल रठना समझे जी बड़े पापा लेकिन पापा हमारे बच्चों की शादी शादी होगी और जरूर होगी यह मत भूलो के जिंदर कि अगर भी सिंग जैसे हमारे दुश्मन है तो राजा महिन सिंग जैसे हमारे दोस्त भी है राजा के लिए हमने लड़का देख लिया है नहीं मंदारी का का यह असभाव है असभाव इसपे खत्रा है खत्रों के जाल में फंस कर तुम यहां तक आ चुके अब मेरे पास तो यही यह गुपाई है विधी आखरी उपाए आखरी उमीद आखरी उमीद? लेकिन मंदारी का का इस पे हमारी हत्य skipping हो सकती है नहीं रादा, मंधारी काका ठीक कहते है, ये हत्या आत्म हत्या करने से तो बहतर होगी, और कम से कम दुनिया को हमारी प्रेम की सच्चाई का तो पता चलेगा, लेकिन वासु इनका मतलब पथरों से पानी निकालने का है, अगर फराद अपनी महगूबा शीरी के लिए पार ख पसो, चल्द, कैसा मैंने कहा, वैसा ही करना किसकी इजाज़त से भागे थे वहां से हत्यार छोड़ कर, इसलिए चाचा, क्योंकि अब मुझे आपके हत्यार नहीं उठाने है, क्या, हाँ चाचा, अखिर, अखिर क्या दिया इन हत्यार हैं हमें, कून, लाशे, अनात बच्चे, विद्वा औरते, अरे मोर्क, यही चीजे तो दी हैं पाली नगर वालों ने हमें, इसलिए तो यह युद्ध है, लेकर नहीं करना है मुझे युद्ध, जो बदले की भावला में सद्यों तक चलता रहे, यह बदला मेरे भाईया का है, तुम्हारे बाबा का है, मेरे बाबा ने यह सब नहीं चाहता, वो तो दुश्पनों को नहीं, दुश्पनी खत्म करना चाहते थे, तो फिर हम समझ लें के तुम्हे युद्ध से हिंकार है, युद्ध तो माबारत का भी हुआ था, कौन जीता था उसमें, आँ बेटा ठीकी बोले तू, कोई कार बनके तो नहीं नहीं रहे सकते हम, लेकिन दादू, तेरियां बातां सब सुन रही है, बिटे, जब तेरी उमर का मैं था न, मुझे भी ऐसी बातां करने का बड़ा शौक था, लेकिन आज मेरे आदर्श, मुझे हत्यार उठाने से मना कर रहे है, दादू, गगन, जब इसकी आत्म ही नहीं मानती है, तो इसके हाथ का उक्टिंग है, और गोली क्या चलाएगा ये है, बेच दो इसके बापिस, अचारिया जी के पास, बिदा इसको, बेच दो ये तो बहुत बढ़िया फैसला किया तुमने दादा भी, ये बात मैं तुमको बहुत पहले कहने वारा था, तो कई क्यों ना, कहना जाना, कर देर आए दुरूस्ता है, अब मैं तो कल जा रहा हूं लाली परवत अचारिया जी के पास, तुमको तो छोड़ा हूं इसको भी लड़ मर ली ना, और सब खतकों जाए, तब भेज दे अपने इस किसन को हमारे पास, बंशी बजान के लिए अपनी, सिट्टी बजाता फिरेगा इन पाडियों में, सिट्टी मा, मैं थोड़े दिनों के लिए तो जा रहा हूं मा, तु मेरे पास आये कब था बेटर, मैंने तो सिर्फ तुझे तस्वीरों में बड़ा होते देखा, दादू, मुझे माफ कर देना दादू, ओ नदान, तु क्या जानता है, मेरे दिल का तुखला है, तु मेरे दिल का त आओ, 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 शर्माओ नहीं, ये भी मेरा ही घर है, जन्मा भी यहां था, और मरूंगा भी यहीं पे, हाँ, जन्मे का तो मालूम नहीं, लेकिन मरेगा तो तु जरूर यहां, राम राम बड़ी दी, देखो, एक बच्चे को ले कर जा रहा हूं, और दूसरी बच्ची को छोड़कर जा रहा हूं, तुमारे पास, बच्ची, अरे, यार, मन्धारी की जिन्दिगी में भी ना जाने, क्या, क्या, नाटक लिखे हूं है, डाजा, ले, नाटक की बात करे हैं तु, अरे, वो कनकपूर में धीना, अपनी एक स्वरस्वती बहन, स्वरस्वती बहन, अरे, यार, वो पंड़ताईन है, ओ, पंड़ता, वो तो साला साल हो गए, मरगे विचारी, अरे, वो तो मर गई, मगर उसकी एक विद्वा बेटी थी ना, वो सुमित्रा सुमित्रा, वो तो जिन्दा थी ना, तु उसके क्या होगा, वो भी मर गई कल राट को, ओ, वो महिने के लिए लाली परवत जा रहा है, तु इसका क्या करेगा, फिर मेरे दिमाग में आया कि इस घर से भला इसके लिए और कौन सा घर हो सकता है, तु जे ये घर क्या आना थाले लागे है, बड़ी दी, दो तीन महिने की बात है, घर का काम काज करेगी, तुम्हारी देख देख बैटी, तु चिंता ना कर, बस ये घर तेरा अपना ही है, ऐसे समझ, चल्वान तयार, सब कुछ तयार है, आईए, आपको सीमा तक छोड़ देता हूँ, आँ, सीमा तक, चलो संध्या होने वारी है, चलो जीए, आँ देखिए, आप रोई ये मत, मैं समझ सकता हूँ, कि आप एक घर से बेकर होकर इस घर में आईए, लेकिन मैं आपको इश्वास दिलाता हूँ, इस घर के कण कण में प्यार बढ़ा है, और सभी आपको बहुत प्यार देंगे, है ना मा, हां, गुड़ लाक, जब कोई शुप शुबात होने वाली हो, तो उस वाक्त गुड़ लाक कहते हैं, के नाम है तरा छोड़ी, जी, जी रादा, वासू, हमारी आखरी उमीद है, इसका खयाल रखेगा, गगन, वासू हमारी भी आखरी उमीद है, इसका तो ईश्वर खयाल रखेगा, जलो बेटे, हमज गए ना वासू, इस प्रेम परेक्षा में तुम्हें पत्थर में फूल खिलाना है, ताजेश्वर की उस दोस्ती, उस मासूमियत को वापस लाना है, अब जाओ, करें, पेटे भाज़ कर, तर्ण, तर्ण बढ़ी, यह लिजए अपनी बंदरूमा, थेंक्यू, बेटे, थेंक्यू, आफेटे, राजा महिंदर सेंग, थेंक्यू ऐसे नहीं कहा जाता, थेंक्यू, ऐसे कहा जाता, लो बेटे, तुमने बहुत दिलिरी दिखाई, जीते लाटे, अंकल, आपने उस लड़के की इतनी छोटी सी बात के लिए आपकी किम्ती अंगुठी दे दी? छोटी सी बात नहीं थी बेटे, उससे तुम्हाई जान मचाई है, तो हमारी भी जान हो, राजा महिंदर सिंग की भी जान हो, राजेश्वर जी अब आपको राधा की शाधी की तारीक के बारे में कुछ सोचना चाहिए, वो तो सोची रहा हूँ, अरे तुम? जी, यहां के से? जी, वो आपके अंगूठी आपस करने आया था जी, वो क्यों? मुझे अंगूठी नहीं, रॉकरी चाहिए, जरू मिलेगी, बैठो, बैठो, क्या नाम है दुभाना? जी, मेरा नाम कृष्णा, कुछ पढ़े लिखके हो, जी, मैं ज्यादा नहीं, लेकिन अकल है, अकल है, तो फिर हमारी कुछ सवालों का जवाब दो, जी, काम करने से क्या मिलता है? पैसा, और मेहनत करने से? फन, मालिक का होक्म, लॉकर की जान, सबसे बड़ा रिष्टा, दोस्ती, दोस्ती, वो क्यों? जी, साब जी, वो दोस्ती रिष्टों से नहीं, दिल से पैदा होती है, और सबसे खतरनाक दुश्मन? कोई गहरा या पुराना दोस्त? तुभारा आखरी जवाब हमें सबसे ज्यादा पसंद आया, तुम पास हुए, शुक्रिए साब जी, शुक्रिए, शुक्रिए जी, शुक्रिए जी, शुक्रिए जी, शुक्रिए जुक्रिए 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 कि यह तो जाते चुप हो गया तेरी गोब में और यह तो कमाल ही हो गया रिष्टेदार जो दिखे है इसका बच्ची का रिष्टा तो बुआ भी ममता से होता है बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक देख बटी रादा, आज से बच्चा है ना इतरी जम्हारी मेरे सरका मुझ तो अलगा हो गया बच्चा भी चुप, मरपर्दी भी चुप, दोनों के दोनों चुप मुझ मत दया कीजिये, शाम बाबुजी, मैं बर्बाद हो गई हूँ मैं आपके मैं चिक्की माँ बनने वाले हूँ जा वकवास कटती है मुझे बचा लिजे नाप, मैं आपके पाउँ परती हूँ खबरदाज हूँ इस बारे में जरासिवी जबान खोली तो मैं यहां से नहीं जाओंगी जाओं मैं कहता हूँ यह एक बारूँगा तुम औरत पर हाथ नहीं उठाते दोस्त तुम क्या इसके खसम लगते हो नहीं वो तो आप है आपका फर्ज उसकी इफासद करना उस पर हाथ उठाना नहीं मुझे फर्ज सिखलाता है मुझे क्यों रहे तुने मेरे दोस्त पे हाथ उठाया साब वो तो यह सालाम मुझे पंच दिखला रहा था अच्छा मुझे भी तो जरा इसका पंच देखने दे जी आपको चल दिखा तेरा पंच नहीं साब जी आप मालिक लोग हैं मालिक लोग पर हाथ उठाना शोबान नहीं देता क्या बोला तो कमोने वस्टर जी कमोन वो तो शोमी बात तो सुनिये जी शोबे पंच शाम, निकाल जुलूद सालेगा साले, आग में तरे मुझे सालसाब, सालसाब, साबची सर, एक तरे लड़कियों को छेड़ता है अब जब मैंने मना किया तो मुझे पर हाथ उठाया इसने साबजी, साबजी मने कुछ नहीं किया साबजी मैं be قसूर हूँ नाँ तुम बेकसूर करदो कि उससे चोड़ोई उसे अब हमारी एक बात के जवाब दो जी जो जुल्म करता है वो कौन होता है? अपराथी जो जुल्म सहता है वो कौन होता है? बड़ा अपराथी तो फिर तुम बड़े अपराथी हो हम तुम इसके सजा देते हैं ये पिस्टॉल लो और उसे शूट कर दो शूट है शूट है तुम्हारा निशाना क्यूं चूका? आपका हुकुम मैंने माण लिया साबजी क्योंकि आपका हुकुम इसे शूट करने के लिए था इससे ख़त पकरने के लिए नहीं अगर मैं इसे मार जेता साबजी तो इसके साथ दो और जाने जाती एक उस औरत की और उसके होने वाले बच्चे की सुना भाई तुम लोगों ने हम तो पहाँ खोद कर ये हीरा लाए थे और तुम इसे पत्रों पर घसीट रहे थे हमने तुमें ताकत दी तब तुमने जल्म किये हमने इसे ताकत दी तो इसने इंसाफ किया यही फरक है तुम लोगों और इसमें इसने तुम्हारी जान बखशे इसलिए कि अब तुम इस लड़की से शादी करोगे और इसका यह इनाम मिलेगा कि अब हमेशा यह हमारे साथ रहेगा आओ कुछना बापा को क्या हो गया पता नहीं कहां से आयो तुम कड़कपुर से यह सनातनपुर से कड़कपुर से जी यह इसका बेटा है तु अनात हो जी बंदूग चलानी कहां सीखी बाप वाज बता जी यहां कैसे दो वक्त की रोटी रहने को गार उसके अलावा अगर हमारे घर में जहांकनी की कोशिश की तो याद रखना तुम से जादा हमें बंदूग चलानी आती है जाता हो जी छोड़ दो इसे दादाबीर अमला के खून के वक्त कुनाल धुलीपूर पहुच चुका था वो यहां नहीं था ये बात थाबित हो चुकी है दादाबीर ये बच्चा कुनाल का है और ये कुनाल के आई जहां ये बात अगर कुनाल से मान ले हो तो ठीक है और जनाम आने तो गोलियों से बनवा लें नहीं हो दादाबीर होसला रखो मामला कोट में दर्ज है एक बच्चे के लिए सेंख़णों का खून तो नहीं बहाया जा सकता खून जब भी बहाया करनाहिल साथ पाली नगरवालों की तरफ से पहले क्या समझे थे एक बात ध्यान से सुन लो इस घर में अगर रहना है तो आंख और कान बंद करका रहना होगा समझे जी लखी राम इस पर नज़र रखो राधा घर की सब साथ सफाई हो गई क्रिश्णा जी हाँ साब जी लेकिन वो नीचे वाले कमरे में ताला लगा है और उसकी चाबी शायद आपके पास है वो नीचे का कमरा हमारी राधा का है न उसकी चाबी हमेशा हमारे पास रहती है ये क्या कर रहे हो तुम जी वो एक तस्वीर के दो टुकड़े मिले उन्हें जोड रहा हूँ कौन जी तस्वीर जी ये वाली सफाई करते करते नीचे मिल गई थी देखकर लगा कि जरूर आपकी और आपके किसी गहरे दोस्की होगी तो मैंने सोचा क्यों ने इसे जोड कर दिवाल में कहीं लगा दूँ बहुत खुबसूरत है ना साब जी माफी साब जी मैंने आपका दिल दुखाया हाँ दुखाया और बहुत दुखाया ये तस्वीर हमारे दोस्त की थी लेकिन अब सबसे बड़े दुश्मन की कौन है ये साब जी इसे लोग बीर सिंग के नाम से बलाते हैं अच्छा अच्छा वो बीर सिंग तुम उसे कैसे जानते हो हमारे गाव कटकपुर में आपकी और बीर सिंग की बहुत बाते होती हैं ओ क्या बाते चलती हैं यही कि आप बहुत अच्छा आद्मी है और बीर सि सब्सक्राइब जलता है तो भी शराब पी जाती है बतलब तो भवी बच्चे हो ये बाते नहीं समझोगे साब जी उस दिन आपका इंसाफ देखतर तो मैं आपको और भी मानने लग गया हूँ कौन सा इंसाफ जी वही जो आपने उस शाम जी को बच्चा कबूल करने के लिए का वो उनका बच्चा था उनने कबूल करना ही चाहिए था एक बात पूछें साब जी हाँ हाँ पूछो तो क्या कुनाल को अपना बच्चा कबूल नहीं करना चाहिए था जाओ मैंने कोई गलत बात तुम जाओ यहां से सुनो वो बात सिर्फ उस बच्चे की नहीं थी वो बात थी बीर सिंग की वो बीर सिंग सरे बाजार हमारी इज़त नीलाम करने आया था हमारे खानदान को जलील करने आया था क्या कुनाल ने हमसे कहा कि वो बच्चा उसका है लेकिन अगर कुनाल कहे तो आप माननेंगे साब जी नहीं हर्गिस नहीं ये जिन्दगी की ऐसी गहरी चोटे हैं जो तुम अभी समझ नहीं सकते तुम जाओ माफी साब जी मैंने आपका दिल दुखाया अजीव लड़के हो पहले दिल दुखाते हो और फिर मौफी मानते हो मेरे दादू भी आइका करते थे दादू? फिर तो वो जरूर बहुत समयदार आदमे होंगे माफी साब जी ये लुचावी राधा के कमरे की आए आज से तुम इसकी देख भाल करोगे मालिक का हुकम नौकर की चान और देखो एक बात और याद रखना आज के बाद कभी हमारे उस दश्मन का नाम मत लेना अब मेरा घर पसाना भू आभी मने ये राधा बहुत पसंद है दाधा से तुने पूचा है कि तु उसे पसंद है या नहीं? राणी आई दा महलों से अरे ऐसा चोरा कहां मिलेगा तीने इकर जमीन अकेला मरण जा बेता ते रिशादी पक्की भूअभी बात थे लेकि रशार का महिना जाने था भूअभी क्या भूअभी? अरे भाग जागे चोरी के जो कान याने पसंद लागई ये तो धक्के खाती भीती मेरी जान खिडकी बंद कर लो दुश्मनों की नजर लग जाएगी कर दिर हुआा कर दो लागे متा है कर दोड़ लेता करदो जब तक हम के परवत अपनी जगा से हिलना जाए और हम मिलना जाए कोई पर याद न करना तू मुझे को याद न करना हाई क्या तरो हो दोबे भर याद आती है नहीं रुपती नहीं रुपती तेरी याद आती है तेरी याद आती है जब तो अपनी अर्मानों के बुल्शन खिलना जाएं और हम मिलना जाएं नीदे पर बाद न करना तू मुझे को याद न करना तू मुझे को याद न करना आए क्या करो होटों पे पर याद आती है नहीं रुपती नहीं रुपती तेरी याद आती है तेरी याद आती है तेरी याद आती है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है है कोई रोग या जोगी का जोग प्याद के दुश्मन लोग हुआ हुआ है प्यार के दुश्मन लोग जब तक काटों पे चलते ये पाओ छिलना जाए और हम मिलना जाए कोई पर याद न करना तु मुझे को याद न करना तु मुझे को याद न करना हाचा तरू हो दोते तरी याद आती है नहीं रुकती नहीं रुकती तेरी याद आती है तेरी याद आती है आती है आती है ये कंगन तेरे लिए नहीं नहीं चाहिए मुझे ये तुम्हारे कंगन अरे तु मेरी होने वाली बीबी है छोड़ो मेरा रास्ता इतने प्यासे तेरे लिए भाभी तुम सब लोग एक बात कान खोल कर सुन लो इसकी शादी कहां होगी ये कहां जाएगी कहां उठेगी बैठेगी इस बात का फैसला मैं करूँ सिर्फ मैं मैं के जादू चलाया सुझपन ये लड़की आज तक हम से जूट बोलती है ये बुवाभी माजी जूट ये सुमित्रा की बेटी नहीं बलकि मेरी चचेरी बहन अमिता की बेटी है इसकी मा मेरे बच्पन की बड़ी पक्की सहेली थी और बड़े रईस खांदान की थी जी आज से ये इस घर में नौक रानी नहीं रानी बन कर रहे थी माजी चल बेटी माजी आंसु पोंचो और चलो अरे जे तुम बहन भी सोच चे था किमारी राजा बेटी है जो है न है किसी अच्छे खांदान की लुड़ी आपको पता है कितनी इज़त थी इसके बाबा की हमारे गाउं में अच्छा और उतनी दिल वाली थी अमीता देखा बटी कैसे तरीब कर रही अपनी बच्पन की सहेली की हां मैं क्यों नहीं करूंगी मेरी तो बहुत दोज थी हां तो हमारी कौन सी दुश्मनी थी बन गया दुश्मन कट्टर मेरी संतान का बैरी पड़े बाबा आप भी तो उसके संतान के बैरी बने है प्राधा जिया जा जुजा की खाना परोज़ा क्या क्या इसको हमारी स्टोरी क्या मालूम तो पता इसको हमारी स्टोरी का सापजी हॉल में पार्टी चल रही है आप ने गए तुम हमारे पास पैचे रहो उस पार्टी में सब जाहले कठे हैं वहां हमारा क्या काम क्या बताएं कृष्णा किस किस को सम्झाएं चलो अच्छा हुआ दीवानगी काम आ गई अपने जे दीवानगी तो पागलपन का दूसरा नाम होगे है इसका मतलब इसका मतलब कि जिस बाइरे की तूँ बात कर रही थी ना जे रज इस वर तो बचपन से ही पागल था पर बड़ बबाबा माजी तो कह रहे थे कि आप दोना बचपन के बहुत कहरे दोस्ते थे ना बचपन था बेटी बेवकूफ से अकल नहीं थी समझ नहीं थी तुम्हें कोई गाना आता है जी हां एक आता है कौन सा जी वो इमली का बूटा बेरी का पेर सुनाओ साब जी तुम सोडा डालो अब तु खाना लगा बेटी अदे खाना लगा ते समयना दुश्मनों की बात निकल ले तुम जो तस्वीर जोड रहे थे ना जिसकी वो और हम यह गाना गाया करते थे हां यह गाना लेकिन मैने तो सुनाए बीर सिंग ने आपको पढ़ाया है बीर सिंग ने? राजेश्वर सिंग को पढ़ाया? उस चाहिल ने? अरे वो तो अब तक अपनी भाशा हिंदी नहीं बोल सकता ठीक तरे? वो कृष्ण वो स्कूल नहीं जाया करता था स्कूल के अंदर नहीं बेटे मैं तो स्कूल के बाहर खाला लेता था घंटों इसका इंतिजार करे था ऐखे रहता ह है और रोज रात के रोज रात के दर्म गरम दूद के तत्या ताक इसके नमाग के तजी रहे खंड रहे मरे ठीकतर से अच्छी तरा से जिज कहे बड़ा आज़मी बने अब खाया बड़ाजमी बहुत स्वादागर पर तिल इस तर इह इतना सा है कितनी मौपबती हमें उससे हम उसकी बैल गाड़ी को धक्का दिया करते थे धक्का धक्का देते थे टांग तुवाली थी हमने उस दिन जब उसकी टांग तूड़ गई थी न तो हमने भी अपनी टांग बढ़ा लिया पर हम ले लिया साथ दिन सब एक ही टांग को टिक टिकड़ा रहा है अच्छा अरे वो दोस्ती क्या समझेगा हम बदेश जाकर भी उसे नहीं भूले राज उसे राजेसर सिंग हो गया और अच्छा भी बद्लया के बंदू कहितान ने बड़ा भ्यानक धोका दिया उसने हमें हमारी बहन पाली कांता ने उसकी वज़े से आतम हत्या कर ली अब बद्लय में उनने कैसा घाव दिया मुझे मेरे जौन बेटे विशाल का खून करा दिया विशाल की मौत के गम में शरीक होने गए थे हम और उसने हमें गतल के जूटे अलजाम में जेल करवा दी जेल जेल का पर ने कराई थी किसने बचाया था हो गाल घर में तो खुदी पाल लख रहे हैं साप अब इच्छू एक बून पानी भी मांगेगा दाम से तो हम नहीं देंगे उसे नहीं देंगे अगदार कहींगा घमन्डी, जाहिल, हट्टी, कमार पखन्डी एक नम्मर का पखन्डी मैं बोलू मैं तेरे राम कान क्यों सुमा रिया हूँ देख बेटी रादा बेटी तू तो आपड़ी है ना जी तो जजबात है ना वो उबलाती है बाहर अजबात मैं ती सकी है ना ये तेरे मेरे में ही रहने चाहिए ठीक है किसी और को नहीं बता ना बिलकुल नहीं वो बाकि ओ जो है ना उसको तो ना छोड़ोंगा नहीं यानि आप दोनों कभी नी मिल सकते साब जी कभी नहीं कभी नहीं ये आपने किस नातक में फसा दिया हमें मन्दारी काका जिन्दगी एक नाटक ही तो है बेटी और आज इस नाटक के महारती को हमें एक सबक सिखाना है वो आ रहा है तुम समझ गई न ये लोग जाओ सिनक तिनक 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 तारा शिनक तिनक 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 तिन जलगर जलनी हो गई दे हिमली का जूटा बेरी का पे हिमली खटी मीखे दे अच्छा था लंगीर बड़े बाबा किस सिखा तो ने गाना पहले बताईए अच्छा था कि नहीं पराणा गाना होए आज के बाद एक नमे एक गाने की आवाज नहीं आनी चाहिए लेकिन सारे जमाना गाता है इसको दुनिया गाती होगी पर तू नहीं गाना है मैं गाउंगी तू गाएगी? हाँ तू गाएगी? हाँ गाउंगी फिर मेरे घर में नहीं रहेगी तू क्या? इसका मतलब आप मुझे घर से निकाल देंगे? कर वह की तुमारी बच्ची के साथ ऐसा शु graphic कर रहा है और यार याद UP की बात नहीं है पे टी यह यह वो गाना रही थी वह कर भान गया थे ला कि अ जधल भद गया लिट to work Meht pag पत्थरों को चोटनी लगा करती चल बेटी इस पत्थर के साथ नहीं रहना चल तू मेरे साथ मेरे घर पर रहेगी चल क्या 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 लेकर जा रहा तू इन्हें क्या लगती है तेरी यह क्या लगती है तू पुछे है पुछे क्या लगती है जबके मेरे दिल का टुकड तब इन टुकड़े टुकड़े कर दिये तुने इसके दिल के के मतलब, के मतलब? मतलब यह दादा बीर, कि जब इन टुकड़ों को जोडने का खयाल आ जाए ना तेरे दिल में तब आ जाईयो मेरे पास और ले जाईयो इसको, चाल बेटी और अधा बेटी, और अधा बेटी इस जंगल में हम दोशे, कल खर चल दी हो गई वे इमली का भूटा बेरी का पे, इमली खरटी नीखे वे मैं कुछ भी कर जाऊंगा, तेरे लिए मर जाऊंगा मैं कुछ भी कर जाऊंगा, तेरे लिए मर जाऊंगा मेरे लिए तू इतना ते गीत वो ये बख भन का जे तिनक तिनक तिन्थारा तिनक तिनक रहे तिनक तिनक तिन्थारा तिनक तिनक रहे इमली का भूटा पेरी का पेर इम्ली खट्टी नीखे वे अमुन्दारी, ते किस की तस्कीर लगा रखिये तुने? उस गमंडी की तस्कीर लगा रखिये तेरा ही तो दोस्ता ना? था, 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 था! अब कोई दोस्त नहीं है मेरा तेरे गुस्से में मन्ने मुहबबत की जड़क नदर आ रही है, दादबीर मुहबबत? तेरे को मेरे चेरे पे मुहबबत दिखाई पड़े है तेरी अक्षा में तब मुत्ती आ ओगया मंदारी तुम उड़ा हो गया, तेरे दिखाई ना पड़े अले खाना तो तूसी का का रहा था देख देख इसके, इसके बाप का गल्मा है आपको रजेश को सी और रजेश रहा अकिया चुपके बढ़ा तूच ये दर्यों में और महलों में बार निकल निकल देख कोड खड़ा है तरे स्थावने में ये है ताटा भीर तो पैसे क्या कमा लिए आपड़े आपकी बड़ा तोक समझे तोक इसी मट्टी में से तोक बड़ा हो ये तू अब बुल गया आपड़े करी भाईयां के ओ नाले वाली स्कूल में पड़े था बुल गया इसके तोक अब जामे में नारबं में नहीं होरे था मैं शिखलाया शिखलाया कि नहीं अब दोका तमासा मेरे लल कारे हो मेरे लल कारे है मेरे चलेंज करे अब फिर कर तो मेरे सामने पास अब फिर कर तो मेरे सामने पास हुआ है आप अब मेरे चांजादी कर दो का नहीं हो पूर्जा देरी का पेर इबली खाट दी शीखे देर अरे इसे डंगल में एक ही से एक ही तुमारे नाम में माइकल थापा ने होंग कॉंग बैंक में दो करोर रुप्या जमा किया मगर इस जायदा काकदाथ हमको अभी तक नहीं मिला आप भी कैसी बात करें थापा साब ए मेरा मॉंटी बहुत जल्द ठाकूर खानदान का दामाद बनने वाला है उसके बाद सारा पाली नगर आपका आपको करन और राजा का रिष्टा पसंद नहीं पसंद क्योंनी जीजा जी लेकिन सनातनपुर के खत्रे को देखते हुए मुझे तो लगता है कि रादा बिटिया की शाद्दी अपने गराने के किसी लड़के के साथ हो जाए तो बहुत बेतर रहेगा आपकी नगर में कोई ऐसा लड़का है लो अपना मौन्टी आपका बच्छडा मौन्टी जी बड़े हैं आप धपड मार भी सकते हैं जी सुना है आपको बड़ा जोरदर थपड़ पड़ा है हाँ पड़ा है मैं आप इस घर में नहीं रहूंगी यू चूनिया माइकल थपा के काले चश्मे में मन ने बड़ा गुसा दीख रहा है तू पेपर का इंतजाम कर पेपर का और रजेश्वर के दस्तकत के साथ बड़े मामा कुनाल मामा मैं अपने किये पर बहुत चर्मिंदा हूँ ओ बच्चा मेरा है और मुझे कुबूल है लेकिन बड़े पापा से आप ही मुझे बजा सकते हैं प्लीज मामा मैं आपके पाउंग परता हूँ वली राम टेलीफोन कट कर और मेरा इंतजार कर बाई गाट मुझे बचालो मामा मुझे बचालो प्लीज बच्चडे जैसा मैं कहूं वैसा कर हा मामा तुम्हें यहां नहीं आना चाहिता कुनार मेरी बात समझो राधा यह मेरा बच्चा है और मैं से ले जाने आया चुनिया मामा ने खास भेजा है वो हमारे गर्वें बड़े बाबा का दास बना बैठ है और मैं यहां पे दासी बात सुनो राधा, घर चलो यहां ख़दरा ही ख़दरा है नहीं बगड़ो उसे जाधा तो जल्दी भाग जा बावी मादरी का का अरीगी, क्या करें याप तेरा नाम वासुख है के नहीं? नहीं छूट बोलता है आराम जाले या तुझे नहीं छूट अबे इस सच सच बता दे नहीं तो पीर सिंग की अलाद है के नहीं? नहीं पच्छडे, अपने मूँ से कबूल कर ले जान बच जाएगी तेरी तुम इसे छोड़ो और हमारे सवालों का जवाब दो इस वक्त में आपके किसी भी सवाल का जवाब नहीं दे सकता राजा साब क्यों? क्योंकि किसी से मेरा वादा है और वो मुझे बुला रहा है पकड़ो उसे, पकड़ो इसे नहीं, तुम यहीं खड़े रहोगे क्यों जी जाजी? हम शिकार पर लोम्रियों को नहीं सिपाहियों को भेजती है गया, तुम जाओ पकड़ो उस लड़के को मांधारियर, तुम क्या मुसीबत खड़ी कर रहे हो? कल सुबह हो लिए और आज इस पार्टी में समी महमान आए हुए मुझे आपकी शरुन लेने के सिवा कोई रास्ता नहीं मिला, मातोर साब तुम्हें तो मालूम है कि मैंने इस पार्टी में में राजेश्वरा दादाबीर दोनों को दावत दे रखिये, अगर वो यहां पहुच गए तो कयामत हो जाएगी कयामत तो आचुकी है मातो साब, अब तो बस अब तुम्हें अब तुम्हें नहीं, नहीं नहीं अब तुम्हारी यह गलती से कई बेकुनाओं का खून हो सकता है बोईस, पालो इनको चुनाये की परसों से आपकी दुनिया में प्रेम करने वालों की हत्या होते आई है लेकिन आज यहां हत्या नहीं, आत्मा हत्या होगी अगर किसी ने भी हमें चुने की कोशिश की तो हम इस आग में कुद कर चांते देंगे यह कसा में हमें हमारी मौपत की की, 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 की मौपत की, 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 मौपत की, की, की जमाने से बगावत की जमाना कर ले अब कुछ भी जी, हाँ, जी, मौपत की, की, की जमाने से बगावत की जमाना कर ले अब कुछ भी जी, हाँ, जी, मौपत की, की, की जमानी से भगाबत की जमाना किर ले अब कुछ भी की महाँ जी मुपबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब हुआ है, हुआ ब किसे मन्दिर के अंदर सचन की सचन की मूरत यारत ने जी हाँ जी मुहबत की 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 मुहबत की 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 जमाने से बगावत की जमाना कर ले अब कुछ भी जी मुहबत की की जमाने से बगावत की मुहबत की की मुहबत की की मुहबत की की जमाने से बगावत की मुहबत की की मुहबत की की अजय खुझे झाल दीरज रखो दानबीर आपके दस्तखत चाहिए वो क्यों पापा ने माइकल थापा को आपका पुराना किला एक सौदे में बेश दिया है पाली नगर के सौदागर हम है या तुम्हारा बाप आप थे अब नहीं वक्त बदल चुका है ठाकुर सहब अब बजलते हुए वक्त को तु हम देख रहे हैं तो तुम्हें हमारे दस्तखत चाहिए हम तुम्हारे बाप को एक नहीं बहुत से दस्तखत देंगे अगे और यहां कुम्हारेर तुम्हारे अब पल्सटिए छोदागर 해주 को को अ नहीं arts राजेस्वर बाबू, तस्तखत करने के लिए साली जिन्दा उंगलियां चाहिए, नहीं तो गाड कसम बुल्लेट काड़ दता था रहे सीने में अरे बली राम के बच्चे, राजेश्वर की तो मुर्दा उंगलियां भी तेरी गोली को रोग लेंगी, चला गोली राजेस्वर बाबू, इस साध्य में घटा तो था रही है, बड़ा वेवी चुनियां, मिटा वेवी चुनियां, बड़ा हरामी है साला चुनियां 14 साल की तने जेल करा दी चुनियां ने मेरे आतों, अर तरह पिच्चे से पाली नगर की जमीन का एक एक इंच माइकल थापा को बेच खाया अपने आतों अर राजेस्वर, तुतरंगों क्या, अब दस्तखत करने में एक फाइदा है, तेरी छोरी की इचत पच्चाएगी नहीं तो कोठे में नचाओंगा तेरी रादा को चम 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 बली राम अर राम जादे तुन्हे अपने खलीज गन्दे मुझे रादा का नम दिया, मैं तेरा मुझ ठाट कर तुनिया अठ जाएज जये छोड़ दीजे फाइज चोड़ दीजे, छोड़ दीजे, अठड जाएज जाएज फ़ेजिए, फट पच्चाएज पली रादा इसको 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 Narasya का नाम लिया, इस हमारी हमारी सत्पहाठ बीरू बीरू ये वही बली है जो बस्तन में उससे पड़ चुका है, पहले भी आरामी था और अब भी आरामी है, इसका साथ दे रहा है, इस ते रहा है, जिन्दगी फैरते है, जूते चाटे रहा है यह पड़ छोड़ इसको, इस मैसे नहीं सो हूँ आज, मैसे चाट दे करा हुआ, इस मैसे चाहने भी फोड़ नहीं लेगा, भगा दिया न उस कमीने कुट्टे को, आँ छोड़ दिया, भगा दिया उसके, वो तू क्या पागल हो गया, राज, तेरे आतो मारा जावेगा नो, तो उसका तू काम हो जाना, और तेरा की होना है, यह सुचा है, यह सुचा है, भाई साथ, तू अदालत के कटेरे में न, कातिल बनके खड़ा हो जाना है, अपर से होई रुषवाई, होई जेल की सलाखें, और चौदा साल कैद बाब शक्कत, जे नपुनसिक गड़िये सारे यह दिनों के बीच में दिवार खड़ी करने वाले जित्तेरे दिल में दौनशूर बनके जैर, दोड़ा हैं न, उपर निचे उपर निचे इसका बीच इनोने बोया, इनोने बोया वो नफन का बीच, कर दो कर दो कर दो भूल जाओ यार दादा वीर जो हुआ सा खेलेंगे ना करनेल साब दादा वीर के तो वर्सों हो गया उली ना खेली उनने क्यों बस मन ना किया तो ना खेली होली मौत हुई थी किसी की आप ऐसी समझे लो करनेल साब ये कुछ मर गया तो मेरा मौत हुई थी उसकी ओहो गुस्सा छोड़ो यार दादा वीर फूली प्यार का तेवार होता है मन ने किया ना कुछी कर लियो करनेल साब पर मेरे उपर रंग ना फेकना हो जाप हम फौजी लोग हैं जबरदस्ती भी कर सकते हैं दादा वीर आज 25 साल से तो किसी की इम्मत ना होई जो जो जबरदस्ती मेरे उपर रंग फेकना है हां का नर इस आदमी पर एक ही इंसान रंग पिंख सकता है हाहाा! हाहा! अग्ञब अजगा ग्रॉब बिर्णोंना, हाजप लॉप लॉपुछ लॉपूई था झाल, हुआु गजूँ लॉपुछ, भेज ही तीजर नाया, गाल, है एफुछ, यॉदुछ, तीजर दुग, खाल, कि यह नहीं ऐसा कभी नहीं हो सकता थापा ऐसा कभी नहीं होगा राजेश्वर को यहां लाना होगा और उसे मेरे बेटे के खूड का हिसाब टुकाना होगा हे राजिन चल बीरू हे राजिन चल बीरू गर्टी मीठे बेर इस जंगल में हम दो शेर चल घर चलती हो गई देर चल घर चलती हो गई देर इमली का बूटा बेरी का पेर इमली खटी मीधे बेर इस जंगल में हम दोशे चल घर जल्दी हो गई देर इमली का बूटा बेरी का पेर जिस दिन से तू रूट गया जिस दिन से तू रूट गया तेरी कसम दिल तूट गया ना जाने कब रात हुई ना जाने कब हुई सवे इमली का पूटा बेरी का पे इमली खटी मीधे बे इस जंगल में हम दोशे चल घर जल्दी हो गई दे चल घर जल्दी हो गई दे इमली का पूटा बेरी का पेर चल उल्दी हुईंग मुआतर पिरेग कर दो सक्षिना कर दरिए सरिय कर भाहँ से प्राइब भाहँ! गौनक प्यार के नाम की है, ये दौलत किस काम की है हीरे मोती, लगते हैं मिठी के भी इमले का भूता, बेरी का पेर, इमली खड़ती मीठे बेर इस तंगल में हम दोटे, चल कर जलती हो गई दे चल कर जलती हो गई दे, इमले का भूता, बेरी का पेर इमले का भूता, बेरी का पेर, इमली खड़ती दे बेर इस तंगल में हम दोशे, चल कर जलती हो गई दे, चल कर जलती हो गई दे, इमले का भूता, बेरी का पेर आज बहुत बड़ा तुफ़ान आने वाला है बेटा, एक दिन तेरे बाबा बेर से ही गई धर, कभी लोटके नहीं आए इसलिए तो जाना है मा, यही तो देखना है, कि आज प्रेम की बांस रिजीतेगी, या नफरत की दलवार बसू हरामजादे, तु फिर यहां आउ रादा, हम भी ने बताते कि बगावत क्या होती है रादा, रुक्या रादा, हराम रादा मुझे भगवान श्री राम ने भेजा है प्रेम की रक्षया के लिए पाई गाव आव रादा भादो बच्छे डरो नहीं मेरे बच्छडो अरे, चालीस साड की सेवा के बाद राजेश्वर ने मुझे निकाल दिया तुम तो चार मिन्ने में रोने लगे प्रेम और विज्वास का दुस्मन है राजेश्वर है तुम दोनों की साद्धी हम घरवाएंगे आज और अभी और देखते हैं गोर ससुरा उगली उठाता है तुम पर और देवन उसे दो प्यार्चे ठंडा करके भेज़ए बच्छो और माशूम लोगों में नफ्रत की आग भेला कर आदमी सरातनपुर और पारी नगर का राजा तो बन सकता है पर वह भूल जाता है कि अंत में अंत में वही आग उसे भी पकड़ लेती है अब देखना ये है राजेश्वर दादाभीर कि कैसे रोकोगी यांधी कैसे बुझाओगी आग इन सब तारों में बिजली का करंद लगा दिया गया है वाई गाड और इस गेत पर बॉमनित लगा दिया गया है जो ही गारी आएगी उर जाएगी आगे बलो आगे बलो आगे पारी दूँआ है आगे वागे वागे उराईश्वर आगे वागे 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 बिर्व वी शोट सर्व बिर्व तरव चांज बिर्व इफ नquiौ adolescents मैं जब हुआझ वह एफ गांद कम कैसा में इनके पूरे खानदान को मारकूंगा है हमारे दोस्ती के र्एक्टन का सब्सक्ति बश्री देख़ए झोड़ चुके हैं मेरे दोस्ती आप संचे ए Sugden पर इन भीक बंगों को रांच नहीं करने दूंगा नहीं कर जा तुम्हारे वासुने मेरी पेदी पर कच्छा मेरी बात अब तो दुष्वनी पूल जा पकड़ ले दोस्ती का हाथ आप तो भी खो जाए मेरे भाई कगान हसुष्ष्ष्ष्षदध係 एप तो बड़ी देरो गही पाचलो एचा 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 तुम्हारा दुलहा नहीं या जाली उनके आने से पहले तुम्हारी शादी वासू से नहीं मुझ से होगी है अ तुम्हार इजलीव हुआ एढ़ एढ़ चे लुम्हार तुम्हार गार्णवर झुम्हारा हुआ शींवप याar तर पर एज तर पर दो कि वार मेंग पर वार तरू बसक दो दो बसक दूख इत कम दो बसक दो बसक दो अभा पर लग भार बाख वसे हम आप वसी यह नंटी झाल विख कर दो तो एफस्ट तो एफस्ट कर को जाता प्तारी आ वार वारा वारादाज को जाताज वारा वाराण हुआ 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 है युल हुआ हुआ कर चacjiह कर दसके य् Netherlands इचने कर! जी रिणा घाम! भाह, ओाह, ओाह! बाह, जी जी रोगि मेजने, भाह, वाह, ओाह! किसा दागर है, अपनो ठीक, भougherडी आज हम तुमन को बताएंगे हम दिश्मानों की दोस्ती चल मेरे साथ नहीं नहीं जो चलि मेरे साथ आज हम तुमन को बताएंगे हम दिश्मानों की दोस्ती और अचिक पह जो ही आ एू ताफंस मने पाanor जाओर भी मैन настक मि आ कि अच Jordan जयाओ जा पार लगोMay रधि enorm कि झी激 व्य वार भार धार नहाँ झ।। वार प्पव्वार यह झ।। नहाँ ते वर वार पयो कि प्रदिगे प्रद लोग वार लिए प्रेख सब्से अजिए अनिये व्पवार प्रॉब वपबबब को लोग अनिये य시 बवड़ की, उची खुना, विलो का पुर बड़ की जब बूँचा फ्सका तकॉर्ड़ की ता, ये बूँ। बूमा वेलो आषिक है बूँ, बूँचा शनिक ये बूँ अबूँ छेलो, का इबू़ अबूबुचा ँबुचा ये बूबुचा इबूबू अरे कहा है तू अरे यहां बैचाओं मेरी के उपर इने पास घर्देनों में सवार हो दुस्मनों की ए चिन्या आस्तिन के साथ अरे बाहर निकल मेरे यार को बार सो मुझे दूर रखा मैंने विशाल की हत्या की आज अगर हमारे बच्चों को जरा भी छुआ ना तो हट्दियों का पंजर डिकलेगा यहां से अरे बीरू अरे बीरू ते खून बराए बेखू तेरे यार का खून है राजू जो बहते बहते भी गाएगा इमली का बूदा बेली का बेर इमली का ती बीडे बेर है इसे चेखिये तुने में यार कुछ नहीं यार अब कुछ गणबर नहीं करना तुछे तुछे में दोस्ति कस्मीरू मैं बिल्कुल चीफू हूं उमर बजावय तुरी दोस्ती के लिए है में आवियाए दो में हूँ में हूँ वीस दो में हूँ लधे हम लगई लगए हम है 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 इनुफ शूटिंग टॉक बिजनस हमारे आदमियों ने आपको शुट नहीं क्या क्योंकि हमें आपका दस्चत चाहिए माइकल थापा हम तुमारे सप्थे को साइंग करने को तया है लेकिन हमाई दो सर्थे हैं सर्थ पताईए और यहां दस्तकत कीजिए थोड़ो इसे आपने हमें गर्द दिया हमने आपको चुनिया दिया लेट्स को हमारी दोस्ती का खून करने वाले आज हमें तुम्हारा खून चाहिए तुनहारा हूम दूने पच्चों को आपको तुझे नहीं चुरू अदूने इसान दिया दिखनाए नहीं चुरूआ दोने मेरे पच्चों को चुवां नहीं चुदिया, मैं इसे नहीं मनूगा एक दोस्त के खुन का हिसाब तुछ से लेकर रहूँगा तुझे उसके ख़़ए जाओंगा बिरूट, आज कुटे को लिया हो तेरे ख़़ए तेरे ख़़ए तुझे हो ऐसे जाने नहीं दूगा तुझे मैं, चुदिया, मैं, मैं बिरूट, और कुछ लेसे कांसे, बिरूट बिरूट ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता बिरू बिरू, तुझे तुमें कहके किया जा कि तु रुके है ना यह दो भीरो, यह दो मेरे साथ ब्रिसाख बेफाई हुई है रोजेश्वाउब फ्राइश्वाउब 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 बाबा बूल न जाना रखना या तू मेरे मरने के बाद मेरे चिता अपे रख देना थोड़े इनली थोड़े बे बाबा अगर प्रेम का अनथ इसलिए इसलिए इनधों स realize अगर प्रेम का अंध इंसा करती है तो इंसा का विनाश भी सिर्फ प्रेम ही कर सकता है और फिर खैलती है प्यार की रोशनी आओ मिलकर हम सब कोड़े मफरद की इन दिवारों को इस क्यात के लाद सवाहों में उड़नी भी आज गुवारों को चलीने ते क्या जिताये जाँ तू झाल झाल